जेसीआई अंबाला की लेडी जेसी टीम संयुक्त द्वारा चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पर केसरी का आयोजन बोट हाउस सुभाष पार्क में किया गया। इस मीटिंग में सभी महिला सदस्य तिरंगे के रंग में उपस्थित रही। इस अवसर पर महिला सदस्यों के लिए थीम तंबोला और जूनियर जेसिस एवं महिला सदस्यों द्वारा ग्रुप डांस का मंचन किया गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि निमृत ढिल्लो रही, जो कि एक समाज सेविका है। इस समारोह के दौरान जेसी निकिता मित्तल पंचुअलिटी की विजेता रही। ग्रुप गेम्स के विजेता जैसरेट अनन्या गर्ग एवं जैसरेट नीरज अग्रवाल रही, जबकि गणतंत्र दिवस की थीम ड्रेस के लिए जसरेट रंजीत कौर विजेता रही। टंग ट्विस्टर के लिए जसरेट सुरभि विजेता रही। इस दौरान थीम तंबोला के विजेताओं को भी पुरस्कार दिए गए। इस पूरी टीम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स जसरेट अन्य गुप्ता और जसरेट चारू वसूल रही। इस पूरे अवसर के दौरान लेडी जेसिस टीम की प्रधान जेसी किट्टी गुप्ता, सचिव Deepakshi Arora, creative head JC Ashmita Mittal, IPCP JC Neha Singla, पूर्व लेडी जेसिस टीम प्रधान JC Gitanjali Jain, national trainer JC Meenakshi Gupta, JCI Ambala के प्रधान JC Lakshit Agarwal, first lady JC Riya Agarwal, सचिव रोहित जैन, उप प्रधान जेसी अंतेश मित्तल एवं JC Gaurav Garg, IPP JC Shashank Agarwal, PRO JC Vivek Kohli एवं JC Aditya Verma, JC Gaurav Gupta, JC Vishal Gupta एवं बाकी गणमान्य सदस्य उपस्थित रहे। जेसीआई अंबाला की लेडी जेसी टीम संयुक्त द्वारा चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पर केसरी का आयोजन बोट हाउस सुभाष पार्क में किया गया। इस मीटिंग में सभी महिला सदस्य तिरंगे के रंग में उपस्थित रही। इस अवसर पर महिला सदस्यों के लिए थीम तंबोला और जूनियर जेसिस एवं महिला सदस्यों द्वारा ग्रुप डांस का मंचन किया गया। इस अवसर पर मुख्य अतिथि निमृत ढिल्लो रही, जो कि एक समाज सेविका है। इस समारोह के दौरान जेसी निकिता मित्तल पंचुअलिटी की विजेता रही। ग्रुप गेम्स के विजेता जैसरेट अनन्या गर्ग एवं जैसरेट नीरज अग्रवाल रही, जबकि गणतंत्र दिवस की थीम ड्रेस के लिए जसरेट रंजीत कौर विजेता रही। टंग ट्विस्टर के लिए जसरेट सुरभि विजेता रही। इस दौरान थीम तंबोला के विजेताओं को भी पुरस्कार दिए गए। इस पूरी टीम के प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स जसरेट अन्य गुप्ता और जसरेट चारू वसूल रही। इस पूरे अवसर के दौरान लेडी जेसिस टीम की प्रधान जेसी किट्टी गुप्ता, सचिव Deepakshi Arora, creative head JC Ashmita Mittal, IPCP JC Neha Singla, पूर्व लेडी जेसिस टीम प्रधान JC Gitanjali Jain, national trainer JC Meenakshi Gupta, JCI Ambala के प्रधान JC Lakshit Agarwal, first lady JC Riya Agarwal, सचिव रोहित जैन, उप प्रधान जेसी अंतेश मित्तल एवं JC Gaurav Garg, IPP JC Shashank Agarwal, PRO JC Vivek Kohli एवं JC Aditya Verma, JC Gaurav Gupta, JC Vishal Gupta एवं बाकी गणमान्य सदस्य उपस्थित रहे।